Bihar Bhajpa की आज महत्वपूर्ण कोर कमेटी की बैठक होने वाली है। इस वक्त हमें प्रदेश कार्यालय के बाहर और एक बार तस्वीर बीजेपी प्रदेश कार्यालय की आप को दिखाने वाले हैं, जहां बता दें कि bihar विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष कौन होगा। सम्राट चौधरी के नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद दूसरे कई नेताओं की काफ़ी चर्चा हो रही है और कई नेताओं के नाम के जिक्र भी हो रही है। यही नहीं, दूसरे कई नेताओं के नाम की चर्चा होते हुए यह भी माना जा रहा है कि अति पिछड़ा पर ही बीजेपी जो है दाव खेल सकती है। उसके साथ साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात जो है 100वां एपिसोड पर भी चर्चा होगी कि कैसे कार्यक्रम को सफल बनाना है, क्योंकि हर एक विधानसभा में हर एक बूथ को कम से कम 200 लोगों को बैठाकर मन की बात जो है वह सुनाने की जो है वह योजना है। और साथ ही कोर कमेटी का भी गठन होना है और माना जा रहा है कि प्रदेश कोर कमेटी के सदस्य जो हैं 22-23 वह भी प्रदेश कमेटी के गठन पर जो है मोहर लगा सकते हैं और उस पर भी चर्चा हो सकती है। काफ़ी मायने में जो है बैठक जो है महत्वपूर्ण है। भाजपा के तमाम कोर कमेटी के सदस्य रहेंगे और सामूहिक चर्चा होगी और संगठन को लेकर तमाम चीज़ों पर जो है वह बात होने वाली है। एक बार प्रदेश कार्यालय की आप तस्वीर देख सकते हैं, जहाँ कई बीजेपी के वरिष्ठ नेता जो हैं वह मौजूद हो चुके हैं, चाहे हम बात कर लें सुशील कुमार मोदी की या फिर प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी की या फिर अन्य तमाम नेताओं की, तो वह तमाम नेता जो हैं वह बीजेपी प्रदेश कार्यालय में आने शुरू हो गए हैं और कुछ कुछ बैठकें अभी जो है वह चल रही है। लेकिन महत्वपूर्ण जो बैठक होने वाली है वह शाम 6 बजे से होगी, जिसमें तमाम कोर कमेटी के सदस्य जो हैं 22-23 वह शामिल होंगे और कई चीज़ों पर आज मोहर लगनी है। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष कौन होगा bihar विधान परिषद का, इस पर भी आज चर्चा होने वाली है। और सूत्रों की जानकारी के अनुसार बता दें कि अति पिछड़ा पर ही बीजेपी है वह दाव खेलने जा रही है, क्योंकि bihar में जो है लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी हर एक लोकसभा को मजबूत करने को जो है वह उस पर जो है वह फोकस है बीजेपी का। और साथ ही साथ संगठन को मजबूत करने में बूथ स्तर पर, प्रखंड स्तर पर, जिला स्तर पर तमाम चीज़ों पर जो है वह बीजेपी का फोकस है, ताकि 40 जो लोकसभा सीट हैं, 40 के 40 सीट को कैसे हासिल करना है, 40 पर कैसे दावेदारी करना है, इस पर बीजेपी का फोकस है। साथ ही साथ महागठबंधन की अगर हम बात कर लें तो महागठबंधन की ओर से भी उन तमाम चीज़ों पर जो है वह जोर दिया जा रहा है। अगर हम Nitish Kumar की ही बात कर लें तो इन दिनों विपक्षी एकजुटता को लेकर ममता बनर्जी हों या फिर अखिलेश यादव हों या फिर केजरीवाल हों, तमाम लोगों से उनकी मुलाकात हो रही है ताकि एक प्लेटफॉर्म पर कैसे लाया जाए, इस पर भी जो है वह Nitish Kumar का फोकस है। लेकिन अगर बीजेपी की हम बात कर लें तो बीजेपी भी कोई कसर नहीं छोड़ रही है। आगे आने वाले 2024 और 25 के लोकसभा चुनाव को लेकर एक बार फिर से पुनः आपको बता दें कि आज भाजपा प्रदेश कार्यालय में महत्वपूर्ण कोर कमेटी की बैठक होने जा रही है, जहां कई चीज़ों पर जो है वह मुहर लगने वाली है। तमाम जो कोर कमेटी के जो सदस्य हैं वह इसमें शामिल होंगे और नेता प्रतिपक्ष से लेकर के अन्य कई चीज़ों पर जो है आज बीजेपी प्रदेश कार्यालय में बैठक में चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष नए बनाए जाने के बाद कई चीज़ों में जो है बड़ा बदलाव होना है। तो इन सब तमाम चीज़ों पर जो है आज बीजेपी जो है वह कहीं ना कहीं मुहर लगाने वाली है और जो कमेटी के जो सदस्य हैं वह शामिल होंगे और तमाम चीज़ों पर जो आज जो चर्चाएं चल रही थी, कयास लगाया जा रहा था कि बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष कौन होगा, फिर यह भी कहा जा रहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 100वां एपिसोड को लेकर के क्या कुछ होने जा रहा है। तो आज ये तमाम चीज़ें जो है वह स्पष्ट हो जाएगी। सहयोगी अभिजीत के साथ news4nation, Patna.